वन नेशन-वन इलेक्शन पर संसद में कितनी मुश्किलें, आधे राज्यों में मंजूरी भी जरूरी। कितने दल एक देश एक चुनाव के पक्ष में, कितने हैं विपक्ष में। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। स्वागत है आपका सियासत से जुड़ी हलचल सियासी हलचल में। देश में वन नेशन-वन इलेक्शन को लेकर बहस छिड़ी हुई है। केंद्र सरकार ने इसे लेकर पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय कमेटी का गठन भी कर दिया है। कांग्रेस समेत विपक्षी दल इसका विरोध कर रहे हैं। लोकसभा में सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी का नाम भी कमेटी में शामिल था, लेकिन अधीर रंजन चौधरी ने इसमें शामिल होने से इनकार कर दिया है। वन नेशन-वन इलेक्शन को लेकर सरकार, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और इंडिया में शामिल पार्टियों के अपने अपने तर्क हैं। सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक 5 दिन के लिए संसद का विशेष सत्र बुलाया है। अटकलें हैं कि सरकार इस दौरान संसद में वन नेशन-वन इलेक्शन को लेकर बिल लाएगी। आपको बता दें कि वन नेशन-वन इलेक्शन के लिए संविधान संशोधन जरूरी है। संविधान के अनुच्छेद तिरासी, एक सौ बहत्तर और तीन सौ छप्पन के प्रावधानों में संशोधन के बिना लोकसभा और राज्यसभा का विधानसभा चुनाव एक साथ करवाया जाना संभव नहीं है। वरिष्ठ अधिवक्ता और संविधान विशेषज्ञ विकास सिंह का कहना है कि अनुच्छेद तिहत्तर और एक सौ बहत्तर में संशोधन करना होगा, जिसमें ये कहा गया है कि सदन का कार्यकाल पाँच साल का होगा। इनमें ये भी कहा गया है कि इस साल अवधि के पहले सदन को भंग करना होगा। लॉ कमीशन ने 2018 में वन नेशन-वन इलेक्शन को लेकर रिपोर्ट सौंपी थी। लॉ कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में कहा था, वन नेशन-वन इलेक्शन के लिए संविधान संशोधन के साथ-साथ जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ बावन में संशोधन और लोकसभा और विधानसभा के संचालन से जुड़े रूल ऑफ प्रोसीजर में भी बदलाव की जरूरत होगी। लॉ कमीशन ने कहा था कि इस तरह के संविधान संशोधन को कम से कम पचास फीसदी राज्यों की विधानसभाओं से अनुमोदित होना चाहिए। आपको बता दें कि लॉ कमीशन की रिपोर्ट में आधे राज्यों के समर्थन को जरूरी बताया गया है, यानी संसद में भी इसके लिए विशेष बहुमत की जरूरत होगी। सरकार को इससे संबंधित बिल संसद से पारित कराने के लिए संसद के दोनों सदनों में तीन चौथाई बहुमत की जरूरत होगी। ऐसे में सरकार की राह लोकसभा में भी चुनौतीपूर्ण होगी, जहां बीजेपी के पास बहुमत है। तीन चौथाई बहुमत की बात करें तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही जगह संख्या बल के लिहाज से परिस्थितियां सरकार के अनुकूल नजर नहीं आ रही हैं। लोकसभा में इस समय कुल पाँच सौ सदस्य हैं। ऐसे में सरकार को वन नेशन-वन इलेक्शन के लिए जरूरी संशोधन के लिए लोकसभा में 404 सदस्यों के समर्थन की जरूरत होगी। इसी तरह राज्यसभा में अभी 238 सदस्य हैं। राज्यसभा में वर्तमान संख्या बल के लिहाज से तीन चौथाई सदस्यों का आंकड़ा 178 पहुंचता है। एनडीए और इंडिया गठबंधन के संख्या बल पर नजर डालें तो सत्ताधारी गठबंधन के लोकसभा में 132 और राज्यसभा में 111 सदस्य हैं। विपक्षी गठबंधन की लोकसभा में करीब 140 सीटें हैं तो वहीं राज्यसभा में ये संख्या बल 100 के करीब पहुंचता है। दिल्ली सेवा बल पर हुई वोटिंग के आंकड़े देखें तो राज्यसभा में इस बिल के पक्ष में 132, विरोध में 102 वोट पड़े थे। वहीं अब ऐसे में सवाल ये भी उठ रहे हैं कि अगर सरकार इसे लेकर जरूरी संविधान संशोधन के लिए बिल लाती है तो उसे कौन सी पार्टियों से समर्थन की उम्मीद होगी। बहुजन समाज पार्टी, बीजू जनता दल, वाईएसआर कांग्रेस और भारत राष्ट्र समिति जैसी पार्टियां प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से सरकार का सहयोग कर संकट मोचक साबित होती रही हैं। ये दल किसी गठबंधन का हिस्सा भी नहीं है। बसपा, बीजेडी, वाईएसआर कांग्रेस, बीआरएस के साथ ही जनता दल, तेलुगु देशम पार्टी, एआईएमआईएम, शिरोमणि अकाली दल और All India United Democratic Front ना तो एनडीए में है ना ही इंडिया गठबंधन में। इन दलों के लोकसभा में बासठ सांसद हैं। अगर सरकार न्यूट्रल पार्टियों को अपने साथ लाने में कामयाब हो जाती है या ये पार्टी वर्कआउट कर जाएं तो संसद में सरकार की मुश्किलें कम हो सकती हैं। संसद के दोनों सदनों के अलावा सरकार को आधे राज्यों का समर्थन भी चाहिए होगा, यानी 28 में से 14 राज्य। ताजा तस्वीरों पर नजर डालें तो 15 राज्यों में एनडीए की सरकार है। इनमें से पांच राज्य ऐसे हैं जहां सरकार की ड्राइविंग फोर्स क्षेत्रीय दल है। महाराष्ट्र में शिवसेना के एकनाथ शिंदे, सिक्किम में एसकेएम के पीएस गोले, नागालैंड में एनडीपीपी के नेफ्यू रियो, मिजोरम में मिजो नेशनल फ्रंट के जोरमथंगा, मेघालय में एनपीपी के कोनराड संगमा मुख्यमंत्री हैं। काफी कुछ इन दलों के रुख पर भी निर्भर करेगा। अब देखना ये होगा कि कितने दल देश में एक नेशन एक इलेक्शन के पक्ष में आते हैं, कितने विपक्ष में जाते हैं। अभी के लिए इतना ही। कल फिर जुड़ेंगे सियासत से जुड़ी हलचल सियासी हलचल में सिर्फ N27 News पर।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।